दोस्तों, अगर आप भी अपने Dream11 एप्लीकेशन में पैसा को लगाना चाहते हो, मैच खेलना चाहते हो, तो उसके लिए आपको सबसे पहले जो होता है कि पैसा को आपको ऐड करना पड़ेगा अपने बैंक अकाउंट से, उसमें पैसा को डालना पड़ेगा वॉलेट में, Dream11 के वॉलेट में। लेकिन वॉलेट में डालने से पहले आपको एक चीज का बहुत ज्यादा ध्यान रखना है, वो तो आपको बताऊंगा ही। और साथ ही अगर आपको कोई प्रॉब्लम आता है ऐड करने में, उसके ऊपर भी आपको बताऊंगा और कैसे ऐड किया जाता है वो भी आपको बताऊंगा। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट आपको मैं बताऊंगा लास्ट में कि आपको जो है क्या करना है पैसा ऐड करते टाइम पे, क्या चीज ध्यान रखना, नहीं तो आपको बहुत सारा पैसा नुकसान हो जाएगा, इसका मैं गारंटी आपको देता हूँ। तो इसलिए वीडियो के साथ बने रहिएगा। सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके लिए मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वाला वीडियो सब लाता रहता हूँ। और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए Dream11 से रिलेटेड आगे वीडियो देखने के लिए। सबसे पहले आपको Dream11 एप्लीकेशन को यहाँ पे जो है ओपन कर लेना है, ठीक है। ओपन करने के बाद में फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ देर लोडिंग होगा, लोडिंग होने देना है तसल्ली से, आराम से। चलिए वहाँ पे कुछ वेट करते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए ऊपर एक प्रोफाइल का बटन मिलेगा आपको, सिंपली प्रोफाइल वाले बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे इस पे जैसे क्लिक करोगे तो आपको एक माई बैलेंस का ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ पे बैक आओगे तो ऊपर एक वॉलेट का भी ऑप्शन है, यहाँ पे भी क्लिक करके आप आ सकते हो, ठीक है। तो वॉलेट पे जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक ऐड कैश का ऑप्शन मिल जाएगा ग्रीन कलर में, तो आपको सिंपली ऐड कैश पे पहले क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे पैसा ऐड करने के लिए तो आपको अब यहाँ पे पूछा रहा है कि आप कितना अमाउंट ऐड करना चाहते हो, तो आपको ऊपर एक अमाउंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके मान के चलिए आपको दिखाने के लिए मैं पांच रुपया ऐड करना चाहता हूँ, तो मैंने पांच दबा दिया। पांच दबाने के बाद में नीचे एक ऐड फाइव रुपीज का ऑप्शन आ रहा है ग्रीन कलर में, इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे इस पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने पेमेंट ऑप्शन आ जाएगा कि आप किस माध्यम से इसमें ऐड करना चाहते हो। बहुत सारा यहाँ पे जो है तरीका है। सबसे पहले आपको देखने को मिल जाएगा गूगल पे, उसके बाद फोन पे, अमेजोन पे, उसके बाद यहाँ पे जो है क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हो पैसा ऐड करने के लिए, यूपीआई का इस्तेमाल कर सकते हो। वॉलेट्स में आप जाओगे तो वहाँ पे भी आपको फोन पे जो है आपको देखने को मिल जाएगा, वहाँ से भी आप कर सकते हो, पेटीएम से भी कर सकते हो। और सबसे नीचे में आपको नेट बैंकिंग का ऑप्शन मिलेगा, आप नेट बैंकिंग के माध्यम से भी कर सकते हो। तो ये जो हो गया कि आप किस किस माध्यम से आप ऐड कर सकते हो पैसा। गूगल पे से मैं यहाँ पे करके आपको बताने वाला हूँ सिंपली। तो आपको सिंपली आपको जो अगर गूगल पे से करना है तो गूगल पे पे क्लिक कर देना। अगर आप फोन पे से करना चाहते हो तो आपको फोन पे पे क्लिक कर देना। मैं गूगल पे से करूंगा, मैं गूगल पे पे क्लिक कर देता हूँ। तो ये फिर से लोडिंग होगा। लोडिंग होने के बाद में आपके फोन में जो गूगल पे एप्लीकेशन होगा या तो आपको आपके फोन में फोन पे एप्लीकेशन वो सिंपली ओपन हो जाएगा। उसके बाद सिंपली आपने जो फिंगरप्रिंट या तो कोई लॉक लगाया है अपने गूगल पे में, उससे आपको वेरीफाई कर लेना है डाल के। यहाँ पे आपको ब्लैक ब्लैक देखने को मिल रहा होगा, तो चलिए इसको पहले वेरीफाई कर लेता हूँ। अब जैसे ही वेरीफाई कर लेते हो तो आपके फोन में जो है गूगल पे में सिंपली इस टाइप से ऑप्शन आ जाएगा, जहाँ पे ऊपर फाइव रुपीज में ऐड करने वाला हूँ तो अमाउंट शो कर रहा है और यहाँ पे पेइंग टू Dream11 देखने को मिल रहा है और यहाँ पे एक लोगो है Dream11 का। और उसके बाद यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो कि कौन से बैंक से आपको वहाँ पे पैसा ऐड करना है। चलिए मैं स्टेट बैंक को सिलेक्ट करके रखता हूँ और यहाँ पे नीचे एक पे का बटन है, आपको सिंपली पे पे क्लिक कर देना है। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि क्या चीज आपको ध्यान रखना है, वीडियो के साथ बने रहेगा, नहीं तो आपका बहुत सारा पैसा नुकसान हो जाएगा। अब जैसे यहाँ पे आप क्लिक करते हो तो उसके बाद आपके सामने जो है यूपीआई पिन आपको देने के लिए ऑप्शन आ जाएगा। जो आपका यूपीआई पिन है वो सिंपली यहाँ पे डाल के आपको सिंपली डन पे क्लिक करना है, तो ये वहां पे जो है प्रोसेस हो जाएगा और ऐड हो जाएगा। चलिए मैं यूपीआई पिन डालता हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपना यूपीआई पिन डाल दिया। यूपीआई पिन डालने के बाद में आपको यहाँ पे टिक वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो लोडिंग होगा। लोडिंग होने के बाद में सिंपली आपके सामने जो है ये प्रोसेस होगा और उसके बाद यहाँ पे आपका जो पेमेंट है सक्सेसफुली हो जाएगा। कुछ देर वेट करते हैं। तो यहाँ पे ये सक्सेसफुली पेमेंट हो गया है। पेमेंट होने के बाद लोडिंग होगा। लोडिंग होने के बाद में आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे डिपॉजिट सक्सेसफुली फाइव रुपीज दिखा रहा है। यहाँ पे मैं वॉलेट पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो पहले पैंतीस रुपया था, अभी ये जो है चालीस रुपया हो गया है।
तो सिंपली आप इसी प्रकार से कर सकते हो। अब आपको मैं बता दूं कि क्या चीज़ आपको ध्यान रखना है यह वॉलेट में पैसा ऐड करने से पहले। आप उतना ही पैसा ऐड करिएगा जितने का आपको जरूरत है। अगर आप एक हज़ार रुपये दो हज़ार रुपये ऐड कर देते हो तो आपको प्रॉब्लम आएगा उस पैसा को विड्रॉल करने में, क्योंकि आप यहाँ पे जो ऐड करते हो ना वो आपको जो वॉलेट में रहता है उसको आप विड्रॉल नहीं कर सकते हो। जितना पैसा आप लगाओगे, अगर पाँच हज़ार रुपये लगाए तो आपको पाँच हज़ार रुपये से मैच खेलना पड़ेगा, फिर आपको यहाँ पे विनिंग में लाना पड़ेगा। विनिंग में जब आ जाएगा पैसा उसके बाद ही आप उसको विड्रॉल कर सकते हो, अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हो। तो मैं आपको यही चीज़ बताने वाला हूँ कि जितने का आपको जरूरत है, अगर आपको उनचास रुपये का जरूरत है उनचास रुपये ही ऐड करिए, अगर आपको दस रुपये का जरूरत है दस रुपया ही ऐड करिएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से अगर आप ऐड करते हो तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। और ये चीज ध्यान रखिएगा, जितने का जरूरत है उतना ही ऐड करिएगा, नहीं तो आपको जो है बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरह के वीडियो आपको आगे भी देखने को मिलता रहेगा। Dream11 से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट करके बताइएगा। प्ले लिस्ट आप जाकर के डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हो, आपको बहुत सारा वीडियोस देखने को मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।